हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो है स्पेशली हमारे कार के एसी के ऊपर। और एसी के ऊपर कहें तो इससे पहले मैंने कई सारी वीडियोस बताई हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो फॉल्ट्स जो हैं तो छोटे लेकिन आपके पैसे बहुत ज़्यादा ले जाते हैं। वो इस वजह से क्योंकि हमें इन छोटे फॉल्ट्स की नॉलेज नहीं है। बहुत आसान तरीके से समझाऊंगा, कोई भी इसको ईजिली समझ जाएगा कि ये फॉल्ट कितने छोटे थे और इसके लिए आपने कितने पैसे दे दिए। और कई बार वो पैसे अननेसेसरी हमको देने पड़ते हैं क्योंकि हमें मालूम नहीं है, उन्होंने बताया ये खराब, ये खराब, ये खराब, वो देना ही पड़ेगा। छोटे से फॉल्ट्स हैं, अगर वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो आपको ज़रूर इससे फ़ायदा मिलेगा और हर एक पॉइंट दूसरे से रिलेट करता है, तो प्लीज़ स्किप करेंगे तो वहाँ गड़बड़ हो जाएगा, तो बिना स्किप किए हुए देखते रहिए वीडियो। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं आपको कुछ वो फॉल्ट्स बताऊंगा जो इलेक्ट्रिकल फॉल्ट हैं, जिनकी वजह से हमारी गाड़ी का एसी बंद हो जाता है, काम नहीं करता और हम ये सोचते हैं कि क्या फॉल्ट हो सकता है, कैसा होगा, फिर वो हम डिपेंड हो जाते हैं दूसरे के ऊपर। इलेक्ट्रिकल फॉल्ट कई तरह से हो सकते हैं। देखिए, हमारे जो एसी का कंप्रेशर है उसको भी इलेक्ट्रिकल सप्लाई चाहिए, कंडेंसर है वहाँ पे भी फैन को इलेक्ट्रिकल सप्लाई चाहिए और ब्लोअर फैन है वहाँ पे भी इलेक्ट्रिकल सप्लाई चाहिए। वर्किंग इनकी कैसी है एक बार आप लोग देख लेंगे तो आप अच्छे से समझ जाएंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। इसके ऊपर भी वीडियो बनाई है मैंने, ऊपर आई बटन में आ रही होगी। इलेक्ट्रिकल फॉल्ट, इलेक्ट्रिकल फॉल्ट में देखिए सबसे पहला फॉल्ट हो जाता है फ्यूज़ का उड़ जाना, यानी कि फ्यूज़ शॉर्ट हो जाना। फ्यूज़ जब शॉर्ट हो जाएगा, आप सपोज कीजिए अगर ब्लोअर फैन का फ्यूज़ शॉर्ट हो गया, इन केस शॉर्ट हुआ, अब क्या होगा, हमारी गाड़ी का एसी चलेगा नहीं। आप यहाँ से ऑन करेंगे, एसी ऑन नहीं होगा, आपको लगेगा एसी ख़राब हो गया है। और इस फ्यूज़ के बदले अगर कोई चाहे तो कितने भी पैसे ले सकता है, वो आपको बता सकता है साहब ये भी ख़राब है, ये भी ख़राब है, ये भी ख़राब है, लेकिन वो आपको मालूम नहीं कि इसका फ्यूज़ का सिर्फ प्रॉब्लम है। फ्यूज़ का प्रॉब्लम कैसे देखना है आपको, देखिए इस गाड़ी के अंदर एक फ्यूज़ बॉक्स अंदर है केबिन में और एक फ्यूज़ बॉक्स बाहर यानी कि इंजन बे में है। ये मैंने सिर्फ फ्यूज़ बॉक्स का कवर लिया है, फ्यूज़ बॉक्स इस साइड में है और ये मैंने कवर लिया है फ्यूज़ बॉक्स का, ये फ्यूज़ बॉक्स इंजन बे में है। ये जो कवर होते हैं, इन कवर पे पूरी मार्किंग होती है, लिखा होता है किस चीज़ का फ्यूज़ कहाँ पे है। अब सपोज आपका ब्लोअर फैन का फ्यूज़ उड़ गया है, ख़राब हो गया है, तो आप कहाँ से चेक करेंगे, इस तरह से। थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए B L W R twenty five ampere, it means कि यहाँ पे 25 एम्पियर का फ्यूज़ है। अगर ये फ्यूज़ कभी ख़राब हो जाता है तो आपका एसी काम नहीं करेगा। सबसे छोटा सा फॉल्ट है लेकिन नॉलेज नहीं है। तो अब देखिए सबसे पहला फॉल्ट हो गया ब्लोअर फैन का फ्यूज़। इसी के बाद आ जाता है, अब इससे तो एसी हमारा ऑन नहीं होगा। एक चीज़ और है जिसकी वजह से एसी ऑन नहीं होगा, वो क्या चीज़ है, वो है आपके कंप्रेशर का फ्यूज़। जैसे कि हमारा कंप्रेशर रन करता है तो उसको भी इलेक्ट्रिकल सप्लाई चाहिए। इलेक्ट्रिकल सप्लाई जब वहाँ मिलेगी तभी वहाँ से कंप्रेशर ऑन होगा। तो उसका जो फ्यूज़ है इंजन बे वाले ये फ्यूज़ बॉक्स के अंदर है। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं, देखिए जूम करके, तो ये लिखा हुआ है एसी।
ये है कंप्रेसर का फ्यूज और इसको, इसकी वजह से क्या होगा कि हमारा कंप्रेसर ऑन नहीं होगा। ये आपको रिजल्ट क्या मिलेगा, आप ऑन करेंगे एसी, ब्लोअर फैन चल रहा है लेकिन कूलिंग नहीं आ रही, ठंडी हवा नहीं आ रही है। अब ठंडी हवा नहीं आ रही है, इस केस में भी अगर आप कहीं चेक कराने चाहते हैं, कहीं जाते हैं आप चेक कराने के लिए, तो वो आपको कह सकते हैं कि साहब गैस नहीं है इसी में, टॉपअप होगा या फिर कॉइल ख़राब हो गई या कंप्रेसर ख़राब हो गए, कुछ भी कह सकते हैं अगर आपको नॉलेज नहीं है तो। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ कि अगर आपको नॉलेज नहीं है तो सामने वाले कुछ भी आपको बता सकते हैं। अगर ये एसी कंप्रेसर का फ्यूज़ उड़ा हुआ है तो इस केस में भी ऐसा होगा, गाड़ी में कूलिंग नहीं आएगी। दूसरा केस क्या होता है, एक इस कंप्रेसर को चलाने के लिए रिले भी इंस्टॉल होती है। वो रिले ये यहाँ पे लगी हुई है, इंजन में वाले फ्यूज में बॉक्स में है एसी रिले, ये देख रहे हैं आप एसी रिले लिखा हुआ। इस रिले में भी अगर फॉल्ट होगा तब भी आपका कंप्रेसर ऑन नहीं होगा और जो गाड़ी के अंदर हवा आएगी वो गर्म हवा आएगी। एक इलेक्ट्रिकल फॉल्ट और है इसी तरह से फ्यूज बॉक्स से रिलेटेड, जिसकी वजह से रिजल्ट क्या होगा आपका, गाड़ी जब चलेगी आपकी तो चलते समय तो कूलिंग आपको लगेगा कि अच्छी आ रही है, लेकिन जैसे ही आप गाड़ी स्लो करेंगे या कहीं मार्केट में फंसेंगे एसी आपका गर्म हवा देने लग जाएगा। वो कैसे होगा? वो ऐसे होगा कि हमारा जो कंडेंसर है, कंडेंसर के पीछे एक फैन लगा हुआ है। कई बार वो फैन दो होते हैं, कई बार एक होता है, यानी कि रेडिएटर और कंडेंसर के लिए एक ही फैन होता है, उसकी स्पीड डबल्स होती हैं, हाई और लो। और कई बार दो फैन लगे होते हैं, रेडिएटर के लिए एक डिफरेंट फैन है और कंडेंसर के लिए एक डिफरेंट फैन है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक ही फैन है, उसके हाई और लो यानी दो पॉइंट्स हैं। ये फ्यूज बॉक्स में अगर देखेंगे तो हाई रिले, ये देख रहे हैं, ये रिले है हाई की और ये है fuse high, fan high, high speed में चलने वाला। तो इनमें से अगर कोई फ्यूज डैमेज होगा, यानी फ्यूज खराब होगा या रिले खराब होगी, तो इस केस में ऐसा होगा कि आपकी गाड़ी चलेगी तब आपको कूलिंग मिलेगी, थोड़ी बहुत कूलिंग मिलेगी, एसी ट्रिप करता रहेगा और जब मार्केट वगैरह में कहीं होंगे, स्लो स्पीड में होंगे, तो आपका एसी बिल्कुल काम करना छोड़ देगा। ये हो गए दो इलेक्ट्रिकल फॉल्ट। ये तो हो गए आपके छोटे इलेक्ट्रिकल फॉल्ट्स। मैंने अभी वो फॉल्ट्स कवर किए जो बहुत छोटे हैं, लेकिन ना नॉलेज होने की वजह से इसकी वजह से हमको परेशान होना पड़ता है। अब आते हैं मेन मैकेनिकल फॉल्ट। कुछ मैकेनिकल फॉल्ट भी ऐसे हैं, बहुत आसान है, उसको आप देख के समझ सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या होगी, गाड़ी के अंदर कूलिंग नहीं आ रही, कभी कूलिंग आती है कभी चली जाती है। उस फॉल्ट में क्या होता है कि देखिए है क्या, ये है कंप्रेसर। अब कंप्रेसर क्या कंप्रेस करता है हमारी गैस को, लेकिन गैस को कंप्रेस कब करेगा, जब ये ऐसे मूव करेगा और मूव करने के बाद जब यहाँ पावर सप्लाई आएगी, यहाँ पे पावर सप्लाई, ये क्लच एंगेज हो जाएगा और साथ में ये घूमेगा।
जब साथ में घूमने लगेगा, इस पे ऊपर आता है लोड, लोड आता है काफ़ी। आपने देखा होगा कि आप एसी ऑन करते हैं तो एक इंजन का साउंड भी चेंज हो जाता है, लोड आता है। अब कभी-कभी क्या होता है कि उस लोड की वजह से ये हमारी जो बेल्ट यहाँ पे लगी है वो बेल्ट स्लिप करने लगती है। एक बार तो हमने एसी ऑन किया, कूलिंग आई, थोड़ी देर बाद क्या हुआ, वो बेल्ट जो थी वो स्लिप करने लगी। स्लिप करने से होगा क्या कि आरपीएम कम हो जाएंगे, इसके जो राउंड है वो कम हो जाएंगे। राउंड कम होने की वजह से क्या होगा, हमारी गाड़ी में कूलिंग कम हो जाएगी, कभी आएगी कभी नहीं आएगी, कभी ट्रिप कर जाएगी। तो इस तरह से ये परेशानी आने लगी।
और एक पॉइंट।
अगर कभी आपको ऐसा लगता है कि कूलिंग कम फील हो रही है आपको, या फिर ऐसा लगता है कि कभी गाड़ी चलती है और एसी ट्रिप करने लगता है, तो इसके लिए कंडेंसर को क्लीन करना, कूलिंग कॉइल को क्लीन करना, साथ में उसका फिल्टर को साफ रखना, कुछ मेजर पॉइंट्स हैं ऐसे जो कि मैंने पिछली वीडियो में डिस्कस किए थे। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो ऊपर आई बटन में आ रही होगी, वहां से देख सकते हैं। और साथ ही एसी की प्लेलिस्ट जो मैंने पिछले साल बनाई थी वो भी देखेंगे तो आपको काफी बेनिफिट मिलेगा। और एक बात जो आपको बतानी है, अभी मैं क्या कर रहा हूं, एक नया कमेंट सेक्शन स्टार्ट कर रहा हूं अपनी वीडियो में। यानी वीडियो में एक छोटा सा पार्ट रखूंगा कमेंट सेक्शन का, उसमें उस कमेंट्स को मैं लूंगा जो कमेंट मोस्टली पूछे जाते हैं और उनका जवाब देना लिख के पॉसिबल नहीं हो पाता, यानी कि टाइप करके उसका जवाब देना पॉसिबल नहीं है। और अगर मैं उसको बोल के समझाऊंगा तो अच्छे से आपको समझा पाऊंगा। तो आज से इस वीडियो में ही शुरू करते हैं इस नई मुहिम को। आपका कुछ ऐसा क्वेश्चन होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा। अगर मुझे लगेगा कि हाँ ये कमेंट कॉमन लोगों का है और इसका जवाब देना ज़रूरी है कि बोल के समझाया जाए, तो फिर वो मैं अगले वीडियो में आपको समझाऊंगा। और एक बात, जो मेरे कुछ फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, जो काफ़ी टाइम से मुझसे जुड़े हुए हैं, एक पर्सनल अटैचमेंट है, जिनको मैं हेलो फैमिली कह के संबोधित करता हूं, वो लोग इंतज़ार कर रहे होंगे कि सिल्वर प्ले बटन, कि मेरा सिल्वर प्ले बटन कहाँ गया। एक्चुअल में वो मेरा नहीं, आप लोगों का ही है, रिसीव हो चुका है, लेकिन कुछ ऐसे हालात में मुझे रिसीव हुआ, पॉसिबल नहीं था वहाँ पे खोल के दिखाना। आप सोचिए हॉस्पिटल में आपको मैं ऐसा प्ले बटन दिखाऊं, कैसा लगेगा? नहीं अच्छा लगेगा। तो इसलिए जैसे ही इसका पॉसिबिलिटी होती है आपको वो सिल्वर प्ले बटन आपका दिखा दिया जाएगा। और थैंक्स, दिल से थैंक्स आप लोगों का इतना सपोर्ट करने के लिए। मेरी जो कोशिश है उस कोशिश को कामयाब करने के लिए, यानी कि इस फील्ड में ट्रांसपेरेंसी लाना, वो मैं कोशिश कर रहा हूं और करता रहूंगा। तो ये थे कुछ फॉल्ट्स जो बहुत ईजी हैं, आप लोग खुद से डायग्नोज कर सकते हैं। मैंने कोशिश की इस सारे सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी लाने की। ट्रांसपेरेंसी लाने का काम मेरा है, समझना आपका काम है। हाँ, मेरा ये काम कुछ आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और कुछ सवाल मन में आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.